हरिओम आप सभी को, मैं योगाचार्य उज्जवल चमोली आप सबका हार्दिक अभिनंदन करता हूँ अपने YouTube channel yognagri Rishikesh में। आई होप आप सब स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे और निरंतर योग या योग से जुड़ी हुई क्रियाओं का लाभ इस चैनल के माध्यम से उठा रहे होंगे और नई-नई जानकारी और लोगों तक भी शेयर कर रहे होंगे। तो जैसा कि मैं पहले भी बहुत सारी बीमारियों को आपको बता चुका हूँ, तो उसी से रिलेटेड आज मैं एक ऐसी बीमारी लाया हूँ जो आपने बहुत कम सुनी होगी, बहुत कम लोगों को पता होगा। आज का मेरा टॉपिक है टिनिटस। तो टिनिटस के बारे में आज मैं इसको, इस वीडियो में आपको बताऊंगा क्या होता है और उसमें कौन-कौन से इफेक्टिवफुल आसन है, प्राणायाम है जो आपको लाभ प्रदान करेंगे। तो आप वीडियो में एंड तक बने रहें और लोगों तक भी इसे शेयर करें। चलते हैं इसके बारे में जानकारी प्राप्त करने। टिनिटस क्या है? तो आम भाषा में कहें तो टिनिटस का मतलब होता है कान बजना, ठीक है, और अंग्रेजी में ने इसे टिनिटस कहते हैं। तो टिनिटस में क्या होता है, आपको तरह-तरह की आवाज़ें सुनाई देती है, सीटी सुनाई देती है, कानों के अंदर फुंकार सी सुनाई देती है। तो ये सारे, जितनी भी आवाज़ें हैं वो आपको कानों के अंदर सुनाई देती है, ठीक है। और ये किस वजह से होता है कि जब हम लंबे समय तक कानों में लीड लगाते हैं या कानों में ज़्यादा शोर वाली जगह में रहते हैं या जिन लोगों की नींद पूरी नहीं होती, तो उन सभी लोगों को ये सारी बीमारी होने लग जाती है। साथ ही साथ जो लोग डिप्रेशन या जिन लोगों को माइग्रेन जैसी समस्या होती है या सर्वाइकल भी होता है, उन लोगों को भी ये वाली समस्या आने लग जाती है। और जिन लोगों की दिनचर्या भी बेकार होती है तो उन सारे लोगों को भी यह बीमारी लगने लग जाती है। चलते हैं हमारे इफेक्टिवफुल आसन की तरफ, जिसका नाम है मत्स्य आसन, यानी कि मच्छी की तरह, ठीक है, जो हमारे शरीर में ब्लड सर्कुलेशन को तेज़ी से बढ़ाता है, जिस वजह से जब हम नीचे की तरफ झुकते हैं तो कान में तेज़ी से ब्लड सर्कुलेशन जाता है और ये सारी समस्या जो हमें होती है, आवाज़ आती है, वो नहीं आएगी। तो कैसे करना है आपको, सबसे पहले आपने क्या करना है, लेट जाना है, ठीक है, या आप बैठ के भी सबसे पहले आप पद्मासन लगा लीजिए कुछ इस प्रकार, ठीक है, क्रॉस करके, ठीक है, जितना आप थाइस के ऊपर तक ला सकते हैं ला सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद धीरे से पीठ के बल लेट जाएंगे। तो सबसे पहले आपने एल्बो को मोड़ना है और अपने टोज़ को पकड़ना है यहाँ पे, और गर्दन को लूज छोड़ देना है। जिनका ग्रिप नहीं हो रहा है तो हाथ थाइस पे भी रख सकते हैं और इसी पोजीशन में अगले 10 से 15 सेकंड के लिए बने रहेंगे और सांस प्रश्वास करते रहेंगे। मैं भी 10 से 15 सेकंड इसी में हूँ अभी।
धीरे से सबसे पहले गर्दन को हटाएँगे, उसके बाद एल्बो को, उसके बाद पैरों को खोलेंगे और धीरे से वापस। तो इसका अभ्यास भी अगर आप रोज़ाना तीन से पाँच बार करेंगे तो आपको बहुत हद तक इसमें लाभ मिलेगा। चलते हैं हमारे इफेक्टिव फुल प्राणायाम की तरफ, जिसका नाम है भ्रामरी प्राणायाम, ठीक है। इसका अभ्यास करने से जो आपकी जो ये आवाज़ कुछ हद तक कम होगी। कैसे करना है आपको, आप सुखासन, पद्मासन किसी में भी बैठ सकते हैं। तो मैं पद्मासन लगा रहा हूँ आपके सामने, ठीक है, जिसमें आप कंफर्टेबल हो, जिसमें आप लंबे समय तक रुक सकें। और कोशिश करें कि दिन भर में तीन से चार बार आप इसका अभ्यास करें तो आपको बहुत हद तक इसमें लाभ मिलेगा, ठीक है। मैंने लगा लिया पद्मासन, उसके बाद मैंने बना दी षष्ठी मुद्रा, ठीक है। और कोशिश करनी है कि पूरे तरीके से दोनों उंगलियों से दोनों आंखों को बंद करना है, तीसरी उंगली नाक के पास, चौथी मुंह के नीचे, अंगूठों से कानों को बंद करना है, सांस को भरना है और भरते हुए वाइब्रेशन, जैसे भंवरे की आवाज़ आती है वैसी आवाज़ आनी है, लॉन्ग ब्रीथ के साथ। आपको आठ से दस बार इसे करके दिखा रहा हूँ कैसे करना है। धीरे से रिलैक्स, रिलीज। तो अब इस चीज़ में आपको ये ध्यान रखना है कि जो ये थंब से आपके कान बंद होने चाहिए ताकि आपको अंदर की आवाज़ सुनाई दे। और स्टार्टिंग में आप पाँच से आठ बार इसका अभ्यास करें, जैसे जैसे आपका रिदम अच्छा होता जाएगा तो आप इसमें समय सीमा बढ़ा सकते हैं और दिन भर में तीन से पाँच बार आप इसका अभ्यास कर सकते हैं। उम्मीद होगी जो मैंने आज का इफ़ेक्टिव फुल, ये वीडियो बनाया है आपको ज़रूर पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो अपने दोस्तों के साथ, फैमिली के साथ इसे ज़रूर शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। धन्यवाद।